नमस्कार, मैं डॉक्टर Manak Jain एसपीसी राजकीय महाविद्यालय अजमेर। आज हम B.A.PART तृतीय के द्वितीय प्रश्न पत्र और B.A.PART सेकंड ऑनर्स के पंचम प्रश्न पत्र का अध्ययन करेंगे और इसमें हम ये देखेंगे कि वियना कांग्रेस या वियना समझौते की आलोचना किस प्रकार की जाती है। वियना सम्मेलन में यूरोप के वियना सम्मेलन ने यूरोप में स्थायी शांति स्थापित नहीं की। इस सम्मेलन का उद्घाटन ऊँचे आदर्शों और उद्देश्यों की आकर्षक घोषणाओं के साथ हुआ था, परंतु विद्यार्थियों, कांग्रेस में लूट का बाजार गर्म रहा। इसमें क्रांति के सिद्धांतों को भुला दिया और समस्याओं को हल करने के प्रयास पर उन्हें बढ़ाने में सहयोग दिया। वास्तव में यह विजेता राष्ट्रों की बैठक भी इसका प्रमुख उद्देश्य विजित विजित प्रदेशों की संपत्ति का परस्पर बंटवारा करना था। इतिहासकार हैवल ने लिखा है कि इस व्यवस्था के आधार पर किसी उदात्त सिद्धांत को की खोज निकालना असंभव था। इस सौदेबाजी के झमेले में, झमेले को समझने के लिए एकमात्र कुंजी स्वार्थ ही थी। ये 1815 से लेकर 1870 तक यूरोप में होने वाले आंदोलनों का प्रमुख उद्देश्य वियना कांग्रेस के निर्णय को समाप्त करना था। प्रसिद्ध इतिहासकार साउगेट ने लिखा है कि 1815 से आज तक यूरोप का इतिहास वियना कांग्रेस की महान भूलों को सुधारने के प्रयत्नों का ही इतिहास कहा जाता है। इस कांग्रेस के निर्णय को क्रियान्वित करते समय इसके सिद्धांतों को की पूर्ण आलोचना की गई। फ्रांस की के प्रति वियना कांग्रेस का दृष्टिकोण अत्यंत दयालु था, किंतु यूरोप के छोटे देशों की भावना का इस सम्मेलन पर कोई ध्यान नहीं गया। विद्यार्थियों, बेल्जियम को हॉलैंड में मिला देना वहाँ की जनता के साथ घोर अन्याय था। अतः इसका परिणाम यह हुआ कि शीघ्र ही दोनों देशों में संयोजन का अंत हो गया। प्रसिद्ध इतिहासकार हेज ने वियना सम्मेलन की आलोचना करते हुए लिखा है कि इस समझौते में सबसे भयंकर कमी यह थी कि इससे जनता की विभिन्न राजवंशों को दूसरे राज्यों से भूमि हड़पने की प्रवृत्ति को पूरा करने के लिए एक पासों के रूप में प्रयोग किया गया था। नॉर्वे का स्वीडन में संयोजन नितांत अन्यायपूर्ण था। फिनलैंड का पोलैंड को रूस से मिलाकर वियना सम्मेलन ने एक और भूल की थी। ग्रांट और टेम्परले ने इस संदर्भ में लिखा है कि इस सम्मेलन में राष्ट्रों के उचित दामों का ध्यान नहीं रखा गया, न रखते हुए अस्वाभाविक मेल स्थापित करने की कोशिश की गई थी। वास्तव में इस सम्मेलन के अंतर्गत छोटे राष्ट्रों को बड़े राष्ट्रों से लाभ के लिए बलि का बकरा बनाया गया था। गणराज्यों पर न्यायोचित सत्ता के सिद्धांत को लागू न करना और लागू न करना विश्वासघात था। ऑस्ट्रिया को वीनस और सार्डिनिया को पिडमोंट की जेनेवा का प्रदेश देना गणतंत्रवाद की स्पष्ट अवहेलना थी। सैक्सनी का विभाजन भी अत्यंत ही दोषपूर्ण था। मित्रों, वियना कांग्रेस का सबसे बड़ा दोष ये था कि इसमें इटली, स्पेन और जर्मनी के लोगों के राष्ट्रीय आंदोलनों की ओर तनिक भी ध्यान नहीं दिया गया था। इससे उदारवादी निराश और हताश हुए और उनकी समस्त आशाओं पर कुठाराघात हो गया। वियना कांग्रेस द्वारा जिन जिन राज्यों को पुनः गद्दी प्रदान की गई, उन्हें राजतंत्रात्मक व्यवस्था स्थापित करके कठोरतापूर्वक शासन करना प्रारंभ कर दिया। 1830 में जब वियना कांग्रेस द्वारा स्थापित की गई व्यवस्थाएँ किसी न किसी प्रकार सजीव बनी रही, किंतु उसके बाद 1830 व 1848 में होने वाली फ्रांसीसी क्रांति ने प्रबल प्रतिक्रियावादी मैटरनिक तक की जड़ों को झकझोर दिया। राष्ट्रीय भावनाओं के विकास एवं राजनीतिक चेतना के उदय के परिणाम स्वरूप वियना धीरे धीरे पतन की ओर उन्मुक्त हुआ। निसंदेह वियना कांग्रेस की व्यवस्था, कार्यप्रणाली, उसके प्रतिनिधियों के अनेकानेक दोष व कमियाँ थी, किंतु इसके बाद भी प्रोफेसर कैटलबी का यह मत है कि वियना सम्मेलन में राजनीतिक संयम और दूरदर्शिता का अभाव नहीं था। यूरोप के इतिहास में इसके अनेक महत्वपूर्ण स्थायी प्रभाव भी हुए। कैटलबी ने लिखा है कि इस सम्मेलन ने कुछ ऐसे आधार प्रदान किए जिन पर भविष्य में यूरोप की नींव रखी गई थी। ग्रांट और टेम्परले ने इसी संदर्भ में लिखा है कि वियना के शांति स्थापकों को अत्यंत प्रतिक्रियावादी और अनुदार कहना एक परिपाटी बन गई है, परंतु यह सच है कि पुरातन परंपराओं का प्रतिनिधित्व करते हैं, किंतु उनकी सबसे बड़ी then यह थी कि उन्होंने अगले 40 वर्षों तक यूरोप को युद्धों से बचाए रखा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यूरोप के इतिहास में वियना कांग्रेस के निर्णयों का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान था। कांग्रेस के प्रतिनिधि ईश्वर का अवतार न होकर मनुष्य थे। इस दृष्टि से उनकी उपलब्धियाँ निश्चित रूप से प्रशंसनीय है। इति नमस्कार।